नमस्कार दोस्तों, Aao Sikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं Do rang का एक बहुत ही खूबसूरत design लाई हूँ जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत खूबसूरत दिखाई देता है। इसे आप बच्चों के sweater में, ladies cardigan में, jacket में, कोटी में, सॉक्स में, शूज़ में, cap में, हैट में, चाहे किसी भी मनचाहे प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और तीन फंदे एक्स्ट्रा। ऐसे हम गिने, चार चार फंदे गिने तो लास्ट में तीन फंदा आना चाहिए। तो मैंने सिलाई में पंद्रह फंदे डाल दिए हैं। तो ये design का पहला लाइन है और सामने से design बनाने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। यदि आपको design पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम design बनाते हैं। बॉर्डर बनाने के बाद ये design का पहला लाइन है और सामने से। तो यदि आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा सकते हैं। तो design का पहला लाइन और सामने से। तो अपने प्राइमरी कलर के उनसे ही तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे और चौथे फंदे को स्लिप कर लेंगे। नेक्स्ट तीन फंदा सीधा, चौथे फंदे को स्लिप करेंगे करेंगे और लास्ट में तीन फंदा बचेगा जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। तो ये design का पहला लाइन कंप्लीट होता है। अब design का दूसरा लाइन और रॉन्ग साइड, तो तीन फंदा हम सीधा बुनेंगे, एक दो तीन। उन अपनी ओर करेंगे, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे, बुना हुआ तीन फंदा उसे हम सीधा बुन लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट में तीन फंदे बचेंगे जिन्हें हम सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा design का दूसरा लाइन कंप्लीट होता है। अब तीसरे लाइन से हम अपना सेकेंडरी कलर अटैच कर लेंगे और पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे, सेकेंडरी कलर के उन से पहला फंदा सीधा, दूसरे फंदे को स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, एक दो तीन। और देखिए ये तीन बुने हुए फंदे थे तो बीच के फंदे को हम स्लिप करेंगे और फिर तीन फंदा सीधा। यहाँ पे देखिए ये फंदा हमने स्लिप किया था तो इस फंदे को इसके दोनों साइड वाले एक एक फंदे को हम लेंगे और तीन फंदा सीधा बुन लेंगे, करेंगे और लास्ट फंदा सीधा। रॉन्ग साइड से design का चौथा लाइन और रॉन्ग साइड, तो पहला फंदा उल्टा बुनेंगे, दूसरे फंदे को स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदा उल्टा, यानी यानी स्लिप किए हुए फंदे को हम स्लिप कर लेंगे और बुने हुए फंदे को उल्टा बुन लेंगे। स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करेंगे, बुने हुए फंदे को उल्टा बुनेंगे। तो इस तरह हमारा ये चौथा लाइन कंप्लीट होता है। डिज़ाइन का पांचवा लाइन और सामने से और अपने प्राइमरी कलर के ऊन से तीन फंदा सीधा और चौथा फंदा हमें स्लिप करना है, यानी हमारा पहला लाइन। तीन फंदा सीधा और चौथा फंदा स्लिप करना है। देखिए चौथा फंदा जो है वो बुने हुए, ये देखिए सेकेंडरी कलर से तीन फंदे जो बुने गए थे तो उसके बीच का फंदा है, यानी दूसरा फंदा, तो इसे हमें स्लिप करना है। और देखिए ये फंदा हमने स्लिप किया था तो इस फंदे को और उसके दोनों साइड वाले एक एक फंदे को लेकर तीन फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। तो तीन फंदा सीधा, चौथा फंदा हमें स्लिप करना है और लास्ट में तीन फंदा बचेगा जिसे हम सीधा बुन लेंगे। सिक्स्थ रो और रॉन्ग साइड, तो तीन फंदा सीधा उन अपनी ओर करेंगे और चौथे फंदे को स्लिप कर लेंगे। तो इन्हीं चार फंदों को हमें पूरी लाइन में दोहराना है। बुने हुए फंदे को सीधा बुनना है और स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप कर लेना है। बुने हुए फंदे को सीधा उन अपनी ओर करना है, स्लिप किए हुए फंदे को स्लिप करना है, उन दूसरी ओर करना है, बुने हुए फंदे को सीधा बुन लेना है। सातवीं लाइन और सामने से और अपने प्राइमरी कलर के ऊन से ही पहला फंदा सीधा, दूसरे वाले फंदे को देखिए, दूसरे फंदे को हमें स्लिप कर लेना है, फिर तीन फंदा सीधा। देखिए ये, ये सेकेंडरी कलर का फंदा और इसके साइड के दोनों फंदे, इन तीन फंदों को हमें सीधा बुन लेना है। नेक्स्ट फंदा स्लिप करना है, अगला फंदा सीधा, यानी हमारा तीसरा लाइन, लेकिन प्राइमरी कलर के उनसे। यहाँ पे हमने तीसरा लाइन सेकेंडरी कलर के ऊन से बना था, फिर लगातार चार लाइन हम प्राइमरी कलर के ऊन से बुन रहे हैं। रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदे सीधे बुने जाएंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा। उन दूसरी ओर बुने हुए फंदे सीधे, उन अपनी ओर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा।
उन अपनी ओर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा, उन दूसरी ओर बुना हुआ फंदा सीधा बुन लिया जाएगा। तो इस तरह ये आठवां लाइन कंप्लीट होता है। अब डिज़ाइन का नवा लाइन और सामने से और अपने सेकेंडरी कलर के ऊन से, तो तीन फंदा सीधा, अगले फंदे को स्लिप करना है, नेक्स्ट तीन फंदा सीधा, अगले फंदे को स्लिप करना है, तीन फंदा सीधा, अगले फंदे को स्लिप करना है और लास्ट में तीन फंदा बचेगा जिसे हम सीधा बुनेंगे। तो देखिए इन्हीं चार फंदों को हमने पूरी लाइन में दोहराया है और लास्ट में तीन फंदा बचेगा तो जिसे हमने सीधा बुन लिया है। और रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदे उल्टे बुने जाएंगे। और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा, बुना हुआ फंदा उल्टा और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा, सीधा बुना जाएगा। नेक्स्ट फंदा स्लिप किया जाएगा, फिर तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा सीधा स्लिप किया जाएगा, फिर तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा स्लिप किया जाएगा, फिर तीन फंदा सीधा, नेक्स्ट फंदा स्लिप किया जाएगा, फिर तीन फंदा, फिर लास्ट फंदा सीधा। और रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदे सीधे बुने जाएंगे और स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लिया जाएगा। उन दूसरी ओर बुना हुआ फंदा सीधा, उन अपनी ओर स्लिप किया हुआ फंदा स्लिप कर लेंगे। तेरहवीं लाइन से फिर अपना पहला लाइन हम शुरू कर देंगे। तो बारह लाइन का ये रिपीटेड design है। और देखिए और देखिए design बनके तैयार है। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स, design आपके सामने है। आशा है आपको पसंद आया होगा। Please like, share and subscribe. Thank you.